उत्तरप्रदेश के जनपत बहरायत में भारत नेपाल सीमा पर इस समय लगभर डेड़ माह से नेपाल से भारत में आने वालों का ताता लगा हुआ है वहीं प्रते दिन हजारों की संख्या में नेपाली प्रवासी हरिद्वार, दिल्ली, पंजाब, गुजरात, महराष्ट, गोवा आद इस्थानों को जा रही है वहीं ये यात्री रोडवेद के साथ साथ निजी चाल को टूरिस्ट एजेंसियों के द्वारा चलाई जा रही बसों से यात्रा करते हैं वहीं सीमा पर वाहनों के आवागवन बंध होने से इन लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है आपको बता दे कि सामाल लाद कर छोटे छोटे बच्चों के साथ महिलाय लगभग एक किलो मीटर पैदल यात्रा करके आते जाते हैं वहीं इन व्यक्तियों की भीड से यदि कोरोना नहीं फैलेगा तो कह बस टैक्सी रिक्सा आधि बाहनों के चलने से फैलेगा या एक विचानडी विशय है यह रुपईडिया का रोड़ बेज बसड़ा है यहां आप देख रहे हैं नेपाली यात्रियों की भीड लगी हुई है यह सब लोग हरिद्वार जिली आज इस्थानों पर जाने के लिए यहां इकठ्थे हैं प्रति दिन इसी तरह हाजारों लोग नेपाल से आकर भारत के काम करने के लिए जाते हैं इन लोगों को आने की शूट नेपाल गॉर्मेंट देती है भारत सरकार भी इस अन्यजाने के शुविधा नहीं है अगर आद्मियों के आने से कुरोणा नहीं फैलता है आदमियों के जाने से कुरोणा नहीं फैलता है तो आव वाहनों में कैसे कुरोणा फैल जागा ये न तो नेपाल सरकार को इसका सही जवाब देती है नहीं भारत सरकार और एक आम आदमी जिसके साथ में सामान भी हो बच्चे छोटी छोटी हो या बीमार हो उसे करीब करीए एक किलो मीटर पैदल चलकर और फिर भारत प्रोष करना पड़ता है या नेपाल प्रोष करना पड़ता है अभी यह बस हर द्वार जाने वाली है और इसके सामने गेट पर कितने लोगों ने भीड लगा रखी है कि इसका द्वार खुलते ही और इसमें अपनी सीट सुरक्षित कर दें इस तरह प्रत दिन यहाँ पर जाने वालों की भीड रहती है रोग भाग करके अपनी रोजी रूटी कमाने के लिए भारत मुट्रवेश कर दें कहा जाना आपको अखन भारत न्यूज के लिए रुपईडिया से मैं द्यासंकर सुक्ल की रिपोर्ट पहराई आपको